नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। अभी हाल में ही असर की रिपोर्ट प्रकाशित हुई। असर की रिपोर्ट जहाँ शुरुआती स्तर में शिक्षा की बदहाली को प्रस्तुत करती है, वहीं पर अगर आप दिल्ली की सड़कों पर घूमेंगे तो पिछले कुछ सालों से आप ये पाएँगे कि दिल्ली के शिक्षक दिल्ली विश्वविद्यालय से लेकर पूरे विश्वविद्यालय की उच्च शिक्षा के बारे में विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। आखिरकार ये विरोध प्रदर्शन किस लिए जुड़ा हुआ है, उच्च शिक्षा स्तर की किस स्थिति को बताता है, उस पर बात करने के लिए हमारे साथ जुड़े हैं डॉक्टर लक्ष्मण यादव, जो दिल्ली विश्वविद्यालय के जाकिर हुसैन कॉलेज में हिंदी के एडहॉक पर Teacher हैं और इस पूरे मामले में बहुत ही सक्रिय रूप से भूमिका अपनी निभा रहे हैं। तो इनसे हम जानने की कोशिश करते हैं आखिरकार इस समय उच्च शिक्षा की स्थिति को लेकर शिक्षक संघर्ष क्यों कर रहे हैं। इस मामले को जानने से पहले लक्ष्मण जी, हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि विश्वविद्यालयों को लेकर एक आम हिंदुस्तानी उससे कैसे जुड़े।
देखिए, माना ये जाता है कि किसी भी मुल्क की असली तस्वीर को अगर देखना है तो उनके विश्वविद्यालयों को करीब से देखिए। उस मुल्क में क्या बदलाव चल रहे हैं, किन बातों पर मंथन हो रहा है, वो मुल्क आगे किस दिशा में जाएगा, इन सबको लेकर के एक बुनियादी बातचीत, बुनियादी संवाद और उसकी दिशा को लेकर के एक चिंता विश्वविद्यालयों के बीच होती है। इसलिए विश्वविद्यालय दरअसल जमहूरियत में एक बुनियाद का काम करते हैं।
लेकिन ये बुनियाद दरक रही है, तभी आप लोग और पूरा शिक्षक संघ पिछले कुछ सालों से सड़कों पर उतर रहा है और मानव संसाधन विकास मंत्रालय और यूजीसी के खिलाफ विरोध प्रदर्शन कर रहा है। और उसकी मांगे हैं कि आरक्षण को लेकर के, रोस्टर को लेकर के, एडहॉक को लेकर के, privatisation को लेकर के, ये सारी मांगे आखिरकार हैं क्या?
उन्नीस सौ सत्तानवे में जाकर के जो आरक्षण याद करिए 1950 में SC st को मिला था, विश्वविद्यालयों में लागू हुआ उन्नीस सौ संतानवे में। तब ये कहा गया कि जो दलित हैं, आदिवासी हैं, इन विश्वविद्यालयों तक नहीं पहुंच पा रहे हैं, तो यहाँ आरक्षण लागू किया जाए। उसी तरह से मंडल कमीशन की रिपोर्ट जब लागू हुई, कोर्ट के तमाम तरह के व्यवधानों के बाद जब उन्नीस सौ तिरानवे में मंडल कमीशन के बाद obc का 27% आरक्षण दिया गया, वह भी विश्वविद्यालयों में लागू नहीं हो पाया। और 2007 में आकर के जैसे मंडल पार्ट टू के रूप में देखते हैं, तब विश्वविद्यालयों में obc reservation लागू हुआ। यह लागू होना ही इस बात का परिचायक है कि बिना आरक्षण के इन विश्वविद्यालयों तक दलित, पिछड़े, आदिवासी नहीं पहुंच पाए थे। उसके पूरी प्रक्रिया में धीरे-धीरे इन विश्वविद्यालयों का चरित्र बदलने लगा, ये समावेशी होने लगे।
लेकिन अब भी जो शिक्षकों के संदर्भ का मसला है कि शिक्षक कितने प्रतिशत इन वंचित तबकों से आते हैं, इसका क्या मतलब मंडल कमीशन के बाद और अब का क्या हाल हाल है?
मंडल कमीशन के समय तो पूरा शोध किया गया कि जो पिछड़ी जातियों की आबादी लगभग बावन से चौदह चौवन फीसदी थी, उनकी आबादी बारह फीसदी भी इन संस्थानों में नहीं है, इसलिए उनको उनके आबादी के हिसाब के आधे यानी 27 परसेंट आरक्षण दिया गया। जब ये 10 परसेंट आरक्षण वाला मामला आता है, उसके बाद इंडियन एक्सप्रेस में रिपोर्ट आती है और वो रिपोर्ट बाकायदे साफ तौर पर ये कह रही है कि यूजीसी अपने आरटीआई में बता रही है आज भी पंचानवे फीसदी जो शिक्षक हैं वो अपर कास्ट के हैं। चार सौ छियानवे कुलपति कुल हैं विश्वविद्यालयों के, जिनमें से 36 obc हैं, 6 SC, 6 st, बाकी लगभग साढ़े चार सौ कुलपति एक ही अपर कास्ट के हैं। ये डाइवर्सिटी नहीं है जहां से नीतियां बन रही है, जहां से चीजें चल रही हैं। और दूसरी तरफ प्रोफेसर्स में obc जीरो है, SC st नाम मात्र के कहीं कहीं है, डीन प्रिंसिपल कहीं है ही नहीं।
तो इसको खत्म करने के लिए जो रोस्टर की प्रणाली आई, जो रोस्टर शब्द बार बार आपके विरोध प्रदर्शनों में सुनाई देता है, आखिरकार ये रोस्टर है क्या, यह प्रक्रिया किस तरीके से लागू होती है और इससे दिक्कतें क्या आ रही हैं पहले और आप आज के संदर्भ में?
बिल्कुल आसान ढंग से समझें तो जब तक reservation लागू नहीं था सब सीटें यूआर होती थी, वो आया वो नौकरी पाया और उसमें जब देखा गया कि ये इन तबकों का प्रतिशत ही नहीं है तब reservation लागू होता है। संतानवे में SC st का, 2007 में obc का। जब ये reservation आया तब उन सीटों का विभाजन कैसे होगा इसको लेकर के भी तमाम तरह के व्यवधान आए। पहले रोस्टर 40 पॉइंट रोस्टर बना था, एल शेप रोस्टर बना था और उन सब में इतनी दिक्कतें थी कि जो रिप्रेजेंटेशन 50 फीसदी होना चाहिए था वो नहीं हो पा रहा था। तब उसके बाद ये चलाया गया 13 पॉइंट रोस्टर। 13 पॉइंट रोस्टर को आसान भाषा में कहें 27 फीसदी obc का आरक्षण मिला तो हर चौथी सीट obc को जानी है। 15 फीसदी SC को reservation मिला तो हर सातवीं सीट SC को जाएगी और साढ़े सात फीसदी st को reservation मिला तो हर चौदहवीं पोस्ट st को जाएगी। अब चूंकि साढ़े सात पद हैं तो वो आधे पद हो नहीं सकते, उसको राउंड फिगर में करने के लिए 100 की बजाय ये आंकड़ा 200 का बनाया गया ताकि वो राउंड फिगर में पद आ जाएं। 200 पॉइंट तक इस पूरे रोस्टर को अरेंज करेंगे। हर चौथी, आठवीं, बारहवीं पोस्ट obc के लिए रिजर्व होगी, हर सातवीं पोस्ट SC के लिए और हर चौदहवीं पोस्ट st के लिए होगी। और उसमें अगर कोई ओवरलैप होता है तो निचली पायदान वाले व्यक्ति को पहले मौका मिलेगा, उसकी अगली पोस्ट उसके लिए रिजर्व हो जाएगी। इस तरह से 200 पॉइंट रोस्टर जब बनेगा तब इन आबादियों का निश्चित अनुपात पूरा होगा।
ये ठीक था आपके?
ये 200 पॉइंट रोस्टर ठीक था। 13 पॉइंट रोस्टर का मामला है कि डिपार्टमेंट एक यूनिट होगा। कल्पना करें एक डिपार्टमेंट में तीन Teacher हैं तो आप तीनों सीटें अनरिजर्व होंगी और कभी इसमें आरक्षण लागू नहीं हो पाएगा।
जबकि विश्वविद्यालयों के संदर्भ में बहुत अधिक सीटें होती और वहां पर आरक्षण अच्छे तरीके से लग,
इसलिए पूरे पूरे कॉलेज या पूरे विश्वविद्यालय को एक यूनिट बनाते, 200 पॉइंट रोस्टर अरेंज करते तो हर चौथी पोस्ट obc को जाती,
मान लीजिए वहां पे 200 सीटें निकलती तो सबको मिल जाती।
वो 200 तक पहुंचती तो reservation लागू होता। 13 पॉइंट reservation 13 पॉइंट रोस्टर से कभी भी इस मुल्क में आरक्षण लागू ही नहीं हो सकता, आरक्षण विरोधी फरमान है। मैंने पूरा चार्ट बनाया है, उस चार्ट में ये देखेंगे कि 99.9 परसेंट सीटें यूआर को चली गई। जहाँ चार सीट से ज़्यादा होगी वहाँ एक obc मिलेगा, जहाँ सात पोस्ट होगी वहाँ एक SC मिलेगा, और 13 पॉइंट पे इसलिए रोका गया st को कोई सीट ही कभी नहीं मिलेगी। st व्यक्ति कभी विश्वविद्यालयों में शिक्षक नहीं बन सकता।
तो दिल्ली विश्वविद्यालय से जो इतर विश्वविद्यालय वहाँ पर भी ऐसी व्यवस्था लागू है?
बिल्कुल, कई उन विश्वविद्यालयों में reservation को लेकर के हालात और बुरे हैं, शॉर्टफॉल बैकलॉग कहीं नहीं है, रोस्टर जब सबसे ज़्यादा मैनिपुलेट किया जाता है। क्यों ऐसा हुआ?
ये ये नहीं, हाँ, ये मसला एडहॉक का जो मसला है, एडहॉक की प्रक्रिया क्या होती है, एडहॉक होता क्या है, और ये इनको सैलरी भी कहा जाता है कि असिस्टेंट प्रोफेसर के बराबर मिलती है पचास साठ हज़ार रुपये, जबकि हिंदुस्तान में एक बहुत बड़ा तबका है जिसको इतनी बड़ी सैलरी नहीं मिलती है। तो इनका विरोध करने का तुक क्या है, ये सारी चीज़ें क्या हैं, थोड़ा इसको स्पष्ट कीजिए।
देखिए, विश्वविद्यालयों में ये माना गया कि एक तो बहुत बुनियादी विडंबना है इस मुल्क की कि स्टूडेंट Teacher रेशियो होता है। हर मुल्क में ये तय किया जाता है कि कितनी जनसंख्या पर कितनी पुलिस चाहिए, कितने डॉक्टर चाहिए, कितने और तरह के संसाधन चाहिए। वैसे ही तय होता है कि कितने छात्रों पर कितने शिक्षक होने चाहिए। हमारे मुल्क में ये बहुत खतरनाक स्तर पर है, कम से कम दस गुना ज़्यादा शिक्षकों की आवश्यकता है, पद खाली पड़े हैं। बाकी विश्वविद्यालयों ने अपने यहाँ एडहॉक Teacher का भी कॉन्सेप्ट नहीं रखा है। वो एक ठेके पर जैसे शिक्षक रखे जाते हैं, चंद हजार रुपए दे करके वो आपसे पढ़वाएँगे और आपको पूरी उसकी सुविधाएँ भी नहीं देंगे। यानी जो एलिजिबल है परमानेंट Teacher बनने के लिए वो एडहॉक पर काम कर रहा है, क्योंकि परमानेंट अपॉइंटमेंट नहीं हो रहे हैं। इस, इस, इस मुल्क में नियुक्तियाँ, स्थायी नियुक्तियाँ लगभग बंद हो चुकी हैं, नौकरियाँ खत्म होती जा रही हैं। दिल्ली विश्वविद्यालय एक बड़ा विश्वविद्यालय है, यहाँ पर शिक्षकों की नियुक्ति के लिए जो एडहॉक सिस्टम लाया गया 2007 का ईसी रेगुलेशन में उसको डिफाइन किया गया कि 10 फीसदी एडहॉक Teacher रखे जा सकते हैं, यानी टेम्परेरी बेसिस पर रखे जाएँगे। अगर कोई Teacher रिटायर हुआ, अगर कोई Teacher छुट्टी पर गया या कोई नई पोस्ट क्रिएट हुई है, तो जब तक स्थायी नियुक्ति नहीं होती है तब तक अस्थायी वैकल्पिक व्यवस्था है, ताकि अकादमिक माहौल सुचारू रूप से चलता रहे। उसको निर्धारित किया गया कि चार महीने से ज़्यादा नहीं हो सकते। पूरी शैक्षणिक फैकल्टी के, पूरी टीचिंग फैकल्टी से 10 परसेंट से ज़्यादा नहीं हो सकते। 2004 तक ये कुछ चंद थे, कुछ साल एडहॉक पढ़ाते थे, परमानेंट अपॉइंटमेंट होता था, वो लोग शिक्षक बन जाते थे, स्थायी नियुक्तियां हो जाती थी। जब से reservation लागू हुआ, जब से privatisation का हमला शुरू हुआ, एडहॉक शिक्षकों की नियुक्तियां या परमानेंट अपॉइंटमेंट लगभग बंद हो गया। और आज इसी दिल्ली विश्वविद्यालय में साढ़े चार से पाँच हजार एडहॉक Teacher काम कर रहे हैं।
हम्म।
स्थायी नियुक्तियां ही नहीं हो रही हैं, क्योंकि अगर स्थायी कर देंगे।
तब तो ऐसा भी है किसी किसी विभाग में केवल एडहॉक ही Teacher होंगे।
इसी दिल्ली विश्वविद्यालय के कई कॉलेजेस में, कई डिपार्टमेंट में एक भी परमानेंट फैकल्टी नहीं है। मैं अपने गांव के उस कॉलेज से बार बार तुलना करता हूं कि आजमगढ़ का सबसे बड़ा जो कॉलेज है उसके बारह विभागों में से नौ विभाग में एक भी स्थायी Teacher नहीं है।
कोई भी परमानेंट फैकल्टी नहीं है। दिल्ली विश्वविद्यालय भी उसी राह पर चल रहा है।
तो उन विश्वविद्यालयों में तो आजमगढ़ के कॉलेजों या विश्वविद्यालय में तो बहुत कम राशि मिलती होगी उनको।
अरे दो चार हजार रुपए पर एक शिक्षक शिक्षा दे रहा है, दो चार हजार रुपए पर वो क्या पढ़ाएगा? उसकी कोई जॉब सिक्योरिटी नहीं, कोई सोशल सिक्योरिटी नहीं, पूरा अकादमिक माहौल बर्बाद हो रहा है। डिग्रियां बांटने का काम ये विश्वविद्यालय कर रहे हैं। दिल्ली विश्वविद्यालय की दूसरी सबसे महत्वपूर्ण विशेषता यहाँ का शिक्षक संघ, दिल्ली विश्वविद्यालय शिक्षक संघ DUTA एकमात्र ऐसा ट्रेड यूनियन पूरे मुल्क में बचा है जो आज भी शिक्षकों के हित के लिए लड़ रहा है। मुल्क के बाकी विश्वविद्यालयों में ट्रेड यूनियन या तो तोड़ दिए गए हैं या अपने गिरफ्त में ले लिए गए हैं। इसलिए दिल्ली विश्वविद्यालय के शिक्षक कई बार सड़कों पर दिखते हैं तो संख्या ज़्यादा है, सचेत हैं, संगठित हैं, इसलिए सवाल उठा रहे हैं। वो केवल दिल्ली विश्वविद्यालय के Teacher नहीं, हम एडहॉक हैं, हम पिछले दस साल से एक कॉलेज में पढ़ा रहे हैं, हमारे पास एलिजिबिलिटी है, हमारे पढ़ाए बच्चे बहुत अच्छा कर रहे हैं, हमारे एकेडमिक परफॉर्मेंस इंडेक्स हैं। लेकिन जब जब परमानेंट अपॉइंटमेंट होना था, हम दिल्ली विश्वविद्यालय में तीन बार फॉर्म भर चुके हैं और तीन बार वैकेंसी आई, तीन बार उसका पैसा लिया गया और बारह महीने उसकी डेट होती है, छः महीने एक्सटेंड कर सकते हैं, उसके बाद वो वैकेंसी लेप्स हो जाती है। आज हालात ये हैं कि तीसरी बार वो वैकेंसीज लेप्स हो चुकी हैं और कोई परमानेंट अपॉइंटमेंट का रास्ता दिख नहीं रहा है। जब परमानेंट अपॉइंटमेंट होना था तो आपने रोस्टर चेंज कर दिया और एक मनुवादी रोस्टर ले आए। उसके बाद अब जब होना है तो दिल्ली विश्वविद्यालय में पिछले दिनों एडहॉक की बजाय कॉन्ट्रैक्ट शब्द को एकेडमिक काउंसिल ने पास कर दिया। अब कॉन्ट्रैक्ट में इस मुल्क में आज की डेट में कम से कम दर्जनों विश्वविद्यालयों और कॉलेजेस में ठेके पर शिक्षक रखे जा रहे हैं, चंद हजार रुपए दिए जा रहे हैं। जब चाहिए आप उन्हें हटा दीजिए, जब चाहिए आप दूसरा Teacher रखिए, उनको कोई सुविधा नहीं है और बेगारी कराई जाती है। पूरा विश्वविद्यालय उनसे चल रहा है। आज दिल्ली विश्वविद्यालय हम पाँच हजार एडहॉक Teacher के दम पे चल रहा है। क्योंकि
तो क्या आप लोग को कुछ सोशल सिक्योरिटी जैसी चीज़ें आप लोग को मिलती हैं?
देखिए, मिलने का एक ही काम है कि DUTA है तो चार महीने बाद हम कंटिन्यू कर सकते हैं, अगर Teacher इंचार्ज और प्रिंसिपल हमारे खिलाफ नहीं है तो। वरना Teacher Teacher इंचार्ज बदलेगा, विभागाध्यक्ष जिसे आम भाषा में कहते हैं, तो वो अपने परिचित लोगों को रखेगा, दूसरे को हटा देगा। प्रिंसिपल बदलेगा तो वो, सरकार बदलेगी तो वो बदल जाता है। इसलिए दिल्ली विश्वविद्यालय में कुछ तो सुविधाएं हैं, उनको सैलरी मिलती है, पूरा असिस्टेंट प्रोफेसर की सैलरी मिलती है, लेकिन और कोई सुविधा नहीं। हमारे महिला साथी अगर वो अपने शादी कर रहे हैं, हमारे साथियों ने विवाह के दिन तक क्लास ली और शाम को जाकर के अपनी शादी अटेंड की है। मैटरनिटी लीव महिला साथियों को कोई सुविधा नहीं है, कोई मेडिकल फैसिलिटी नहीं है, और हम दशकों से शिक्षक बने हैं। हमें नहीं पता कि कॉन्ट्रैक्ट पर reservation लागू होगा या नहीं होगा, ये सारे विरोधी हैं। तो आज हालात ये हैं कि पूरे मुल्क में उच्च शिक्षा बहुत भयानक खतरे में है।
लेकिन फिर भी एक बहुत मुश्किल सवाल ये उत्पन्न होता है एक आम नागरिक के लिए। वो हमेशा सोचता है कि मेरा बच्चा ग्रेजुएशन पास करने के बाद एक रोजगार ले ले।
वो उच्च शिक्षा तक सोच ही नहीं पाता है। वहाँ तक पहुँचने के लिए कि वो भी आपकी बातों से जुड़े, आप लोग कभी ऐसा कुछ सोचते हैं, कुछ ऐसे प्रोग्राम या कुछ ऐसी योजना बनाते हैं कि वहाँ तक आपकी बात पहुँचे?
बहुत ज़रूरी सवाल आपने पूछा है। हमारे तमाम किसान आंदोलन करने वाले लोग आंदोलन में एक बात बड़ी साफ कहते थे, हम लोग किसान परिवार से हैं, कोई परिवार अब ये नहीं चाहता कि उस किसान का बेटा किसान बने, मजदूर का बेटा मजदूर बने। थोड़ा भी अगर वो अपनी रोटी का जुगाड़ कर लेता है, थोड़े भी अगर संसाधन आते हैं, तो आज भी एक गरीब कमज़ोर पृष्ठभूमि का व्यक्ति भी सोचता है कि उसके बेटे बेटियों को अच्छी तालीम मिले। अच्छी तालीम कब मिलेगी? जब पब्लिक फंडेड इंस्टीट्यूशन बचेंगे, उनको कम पैसे में अच्छी शिक्षा मिल जाए। इसलिए विश्वविद्यालयों को बचाना जरूरी है। दूसरी बात कि इन विश्वविद्यालयों के खतरे क्यों आम जनता के खतरे नहीं हैं? इन, आज भी इस मुल्क में जब एक बहुसंख्यक आबादी अपनी रोटी के लिए लड़ रही हो, अपनी नौकरी के लिए लड़ रही हो, तो इन लड़ाइयों को तो हमें लड़ना होगा, क्योंकि हम इस लड़ाई को साफ देख पा रहे हैं। हम उच्च शिक्षा में हैं, हम उच्च शिक्षा के खतरे को देख पा रहे हैं, हम इसके आगे आने वाले प्रभाव से डर रहे हैं, तो हम लड़ रहे हैं। ज़रूरत इस बात की है कि मुल्क के तमाम विश्वविद्यालयों में इस बात की आवाज़ उठे। एक रिसर्चर को प्रोफेसर झोला ढुआने की बजाय, उसको अपना चापलूस बनाने की बजाय, आज आलोचक अपना नहीं बनाता। जबकि हमारे यहाँ परंपरा रही है कि आप अपने गुरु से भी क्वेश्चन कर सकते हैं, आपत्ति जता सकते हैं, आलोचना कर सकते हैं। हम उच्च शिक्षा को एक गुलाम मानसिकता की शिक्षा बना रहे हैं। इसलिए आज इस मुल्क को बचाना है तो उच्च शिक्षा को एक संगठित प्रतिरोध के साथ बचाना है।
बहुत मुश्किल होता है एक नागरिक को आलोचक बनना, और बहुत मुश्किल होता है कि समय जैसे जैसे बदलता है उसकी बुनियादी हकीकतों को समझ पाना। ये सारी चीज़ें तभी हो पाती हैं जब पढ़ने लिखने का माहौल हो, और पढ़ने लिखने का माहौल तभी होगा जब हमारे विश्वविद्यालय बचे रहेंगे। शुक्रिया लक्ष्मण जी हमारे साथ बातचीत करने के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
शुक्रिया आप सभी लोगों का। देखते रहिए हमारे साथ NewsClick.